Hello guys and welcome back to another video, आज की इस वीडियो में आप सबको 5 ऐसे Android Apps बताने वाला हूं, जो आपकी day to day life और बहुत सारी जगा कामा सकते हैं, तो चलिए, सबसे पहला app जो हमारी लिस्ट में है, उसका नाम है SMS Organizer, अभी होता क्या है कि बहुत सारे promotional messages आ जा रहे हैं, जिसके कारण आपका जो बहुत सारे categories मिल जाते हैं, जिससे की अगर आपको personal messages find out करना है, तो आप इस category में आसाते हैं, transactions, अगर आप net banking वगेरा करते हैं, तो उसके related सारे messages आपको इदर मिल जाएंगे, promotional और जैसे की मैंने कहा था, और start messages, अगर आपने कोई भी message को important mark किया हुए, साथी में आपको 100 messages just पढ़ने का option मिल जाएगा, और reminders भी रखने का option आपको इदर मिल जाते हैं, और एक अची चीज आपको इदर finance, अगर आप net banking वगेरा करते हैं, तो उसके सारे finance और जो भी debit amount और बहुत सारे होता है, वो सब भी आपको इदर track record रखने का को इदर option मिल जाता है, ये app आपको प्ले स्टोर में असानी से मिल जाएगा, और जो भी apps इस वीडियो में बताने वाला हो, उसके links description में दिये होए हैं, आजकल लोग privacy को लेकर बहुत स्यादा serious हो चुके हैं, और होना भी चाहिए, और इसी को लेकर हमारा next app है, इसका नाम access dot से, basically ये करता क्या है कि जब भी को पर दिखा देगा, आपको green dot दिखाएगा, अगर वो उसका camera यूस कर रहा है, और microphone यूस कर रहा होगा, तो आपको orange dot दिखाएगा, ये feature तो आपको iPhone में बहुत time से देखने मिल जाता है, लेकिन Android में ये feature available नहीं था, तो आपको सिफ इस app को download कर लेने से, आप ये feature enable कर सकते आपको इस app में बहुत सारे customize करने के भी options मिल जाएंगे, जैसे कि आप इसका dot आपको show करेगा, उसका size भी change कर सकते हैं, या फिर जहां पर भी आप इसे place करना चाहें, वहां पर भी आप इसे place कर सकते हैं, तो next time जब भी आपको कोई भी app background में camera या microphone यूस करेगा, तो आपक आपको इसमें phone के back side पर दो बार या तीन बार tap करेंगे, तो जो भी action आपने set किया हुआ है, वह enable हो जाएगा, मतलब अगर आपने double tap option पर Google Assistant को launch करने का action set किया हुआ है, तो जब भी आप double tap करोगे, तो Google Assistant launch हो जाएगा, और साथ ही में आपको triple tap का भी options मिल जाता है, तो set किया हुआ है, तो app open हो जाएगा, यह पहले से ही iPhone में था, लेकिन Android में नहीं था, लेकिन आप इस app के मदद के जरिये से आप कर सकते हैं, हमारा next app है, इसे किस तर अब pronounce करों, बता नहीं चल रहा, noty easy, यह basically आपकी notification history को record कर लेता है, आपके साथ बहुत बार इसा हुआ और बाद में आपको ढूना पड़ता है, लेकिन इस app की मदद के जरिये से आपके सारी notifications record हो जाएंगे, और आप बाद में आराम से हर एक notification को select कर सकते हैं, और उसे पढ़ सकते हैं, अगर आपको वो notification उस आप से नहीं चाहिए, तो उसे block भी कर सकते हैं, उसे save नहीं कर सकते और mark rate और बहुत सारे options आपको इदर मिल जाएंगे, तो next time से अगर आप clear all पर click कर देते हैं, तो उसकी भी कोई tension नहीं होगी, तो last app जो मैं आपको इस वीडियो का बताने वाला हूँ, उसका नाम है true amps, तो basically इस app की मदद की जरिये से आप बहुत सारे customization कर सकते हैं, जैसे कि जब भी आपका phone charging पर हो, तो जो animation display होता है, उसे भी आप आराम से change कर सकते हैं, और अपने हिसाब से रख सकते हैं, सिफ इतना ही नहीं, अगर आप अपने phone में और बहुत सारे animations करना चाहते हैं, मतलब customization करना चाहते हैं, तो आप इस app के जरिये से उसे कर सकते हैं, आपको notification क style भी change करने के लिए मिल जाएगा, colors भी change करने के लिए option मिल जाएगा, और साथिम और बहुत सारे gestures आपको इसमें आराम से मिल जाएंगे, तो बस ये 5 Android apps थे इस वीडियो के लिए, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो like करिये, जरूर से आपके लिए और बहुत सा इंट्रेस्टिंग Android apps लाता रहूंगा, बस इतना हिता इस वीडियो के लिए, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो like, share, subscribe जरूर करना